सावन में हम सबने अकसर देखा है, तावरिया जल भर कर लाते हैं और महादेव का अभिशेक करते हैं, ये पवित्र रिच्वल हमारी भक्ति और शद्धा को जोडता है, तावरिया घर से धूर धूर तक की यात्रा करते हैं, पानी भरते हैं और महादेव पे चड़ाते हैं, विशेश धारों से अभिशेख करकर महा देव की क्विपा, आश्रिवाग और सुख्समिदी पा सकते हैं पहली धारा है जल धारा, जल धारा से आपका मन शान्त होगा और लक्षे प्रात्त होगा दूसरी धारा है दूद धारा, दूद आपको बौदिक विकास प्रादान करेगी तीसरी धारा है शहद धारा, शहद से आपके समस रोग नश्ट होगे शौती धारा है गी धारा, गी धारा से आपकी सभी मनोकामनाएं पूंग होगी पांचवी धारा, गुलाब जल की धारा, इस धारा से आपको समत भधिक सुगों की प्राप्ति होगो छटी धारा, गन्ले की रस की धारा, ये आपकी आर्टिक तंगी को दूर करकर लक्ष्मिता वास कराएगी सात्वी और आक्री धारा, सेसो के तेल की धारा, ये आपके मान समान को बढ़ाएगी और आपके दुश्मनों पे विजे प्राप्त बढ़ाएगी हरर वहादरी